आपका स्वागत है अब रुख करते हैं आज के हेड्लाइन्स पर गड़्चरोली पुलिस के लिए बनेगा मल्टी स्पेशल्टी अस्पताल रुखमंतरी दिलीपल से पार्डिने की घोशन नागपुर एलवे सेशन पर सुरक्षा के नाम पर यात्वी सुविधाव की दी जार रही बनी सेशन में लगाया गया एसकेलेटर बन और पी एफ की सिक्योरिटी चेक सिल्फी बन और अश्विन में हाड़ी अतिसी बार बने नागपुर दर्बच चेम्बर आफ कॉमर्स के अदेक्शन नागपुर दर्बच चेम्बर आफ कॉमर्स की वार्शिक आम सिथा में हुआ चाया और अब कबरे विस्तार से गर्ची रोली जिले में नकसल गति वीधियों की रोक थाम के लिए काम कर रही पुलिस के लिए जिले में ही मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल बनाने को लेकर उठे सवाल पर ग्रूह मंतरी दिलिपफल से पाटिल ने कहां कि जिले के पालग मंतरी एकनाच शिंद ने जिला नियोजन समिती के अधिन गर्ची रोली के सरवांगिन विकास को लेकर प्रस्ताओ तयार किया है इसमें पुलिस किलिए मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल का भी समावेश है नकसलियो के खात्मे के साथ साथ सरकार जिले में विकास कार्यों को लेकर भी कटी बद्ध है सुमवार को गुरह मंतरी दिलिपल से पार्टिल और जिले के पालक मंतरी ने गर्ची रोली का दोरा किया यहाँ पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को मिली बड़ी सफलता के लिए उसभी को बढ़ाई दी गई नाकपुर लोटकर उन्होंने एंकाउंटर में जखमी हुए C60 के चारो जवानों से मुलाकात की ADG भुशन कुमार उपाध्य, पुलिस आएक तमितेश कुमार और आईजी छेरिंग दोर्जे ने उनकी अगवाई की वर्ष 2016-17 में नकसलियो द्वरा अपनी गतिवीदिय चलाने के लिए महराष्टों, मद्यप्रदेश और 36 गड़ राज्य के अधिन, MMC जोन तयार किया गया इसी तर्च पर पुलिस की कोई समिती और समनवय नहीं होने के बारे में, पूछने पर पाटिल ने कहा कि तीनो राज्यों में समनवय के इंद्र सरकार के अधिन किया जाता है समय समय पर गुरुह मंत्रे अमिच शाह ने तीनो राज्यों के मंत्रियों के साथ बैठक भी की है ऐसा नहीं है कि तीनो राज्यों के पुलिस अधिकारियों का समनवय नहीं होता है इसी बीच मंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि गर्चिरोली पुलिस और C60 के जवान बेहतरिन कार्य कर रहे है मिलिन तेल तुम्बडे के साथ 26 नकसलियों का खात्मा होने से केवल राज्या ही नहीं पुरे देश की बड़ी घटना है इसे नकसलियों को बड़ा धक्का लगा है जखमी जवानों का उपचार जारी है और सभी के स्वास्ता में सुधार है जिले में केवल मल्टी स्पेशालिटी अस्पताल नहीं है सभी तरका विकास करने की योजना है केवल पुलिस के लिए ही नहीं जिले की जनता को भी इसकी सुविधा मिलेगी मुल्बुत सुविधा है हर तबके तक पहुचाने का काम किया जा रहा है भटके लोगों को मुख्य प्रवाह में लाने के लिए जिले का विकास जरूरी है इन दिनों रेलवे सुरक्षा बल नाकपुर स्टेशन की सुरक्षा को फुकता कर रहा है कही से रास्ते बंद किये जा रहा है तो कही कॉमन एंट्री एग्जिट रखकर निगराने को भेतर करने का प्रयास है हानकि सुरक्षा की ये नई वेवस्थाओं या तरे सुविधाओं की बली ले रही है इसकी मुख्य वज़ा स्टेशन के दोनों और खराब हो चुके बैगेट स्टैनर है उलेक निया है कि स्टेशन के पुर्वी छोर पर एफोबी पर और पश्ची मी छोर पर मुख्य प्रविश द्वार के पास बैगेट स्टैनर मशीने रखी रहती थी पिछले करीब तिन वर्षों से मशीने खराब है अब तो इने हटा कर पीछे खिसका दिया गया है यानि साफ है कि अब ये मशीने दोबारा शुरू नहीं हो सकती ऐसे में देश के सबसे सव्वेदंशेल स्टेशनों में शामिल नागपूर में आरपीफ को सुरक्षा के मद्दे नजर नहीं नहीं व्यवस्था करनी पड़ रही है यात्रियों की सुविधा के लिए स्टेशन पर एसकेलेटर लगाया गया है इसका उद्देश वुद्ध यात्रियों को आसानी से FOB तक पहुचाना है ताकि उन्हें CDA या RAM ना चड़ना पड़े स्टेशन पर छे एसकेलेटर है इन में से तिन प्लैट्फरम दो से साथ तक पुर्वी द्वार पर दो और एक पश्ची मी भाग में Open General Voting Hall के पास है जिसे अब पुरी तरह बंद कर दिया गया है आर्पियफ ने सुरक्षा की दुरुष्टी से यहां बारिगेट्स लगा दिये गया है इन्हें इस प्रकर लगाया गया है कि किसी भी हाल में कोई भी व्यक्ति यहां की सीडियो और एसकेलेटर का उपयोग नहीं कर सकता यानि पश्ची मी भाग में मुख्या प्रविश्द्वार से आने वाले यात्रियों को प्लैट्फरम दो से साथ तक जाने के लिए रैंप चड़ना ही पड़ेगा सुत्रों से मिली जानकरी के नुसार नागपुर आर्पियफ ने मंदर प्रबंदन से कहा है कि अवे प्लैट्फरम एक पर बने क्लार्क रूम में सामान रखने वाले यात्रियों को किसी भी हाल में सीक्योरिटी सिल नहीं देंगे इसकी वज़ा खराब बैगेज स्कैनर है चुकि या आत्रियों के लगेज को स्कैन नहीं किया जा रहा है तो फिर पता कैसे चल गया कि उनके पास कोई संदिक्द या विस्पोटक सामगरी है ऐसे में आरपियफ क्लार्क रूम के लिए सीक्योरिटी सिल कैसे दे सकते हैं आनन्फानन में आरपियफ की मांग के बाद कुछ घंटों के लिए क्लार्क रूम की सुविधा बंद कर दी गई आग्विदरबर चेंबर आफ कॉमर्स की वार्शिक आम सभा एजी एम सुमवर को रजवडा पैलेस में हुई जिसमें वरतमान अध्यक्षा अशुन मेहाडिया को तीसरी बार अध्यक्षा बनने पर मुहर लगा दी गई लगोने अनुमान लगा लिया था कि जजबाजी में बैठक बुला कर कुछ न कुछ उलू सीधा करने का खेल खेला जाएगा जो बदलाव के रुप में दिखाई देगा चुनाव संपन होते ही लोगों के आशंग का अगीकत में बदल गई अगरवाल को हटाने के लिए एक गुट काम कर रहा था और वे अपनी चाल में सफल भी हो गए एक पुर्वा अध्यक्ष इसमें भूमी का निभा रहे थे वास्तविक्ता ये है कि जो पुर्वा अध्यक्ष सबसे ज़्यादा सक्रियर है वा खुद भी एक व्यापरि संगाटन का प्रतिने दिद्व करते हैं लेकिन उपाध्यक्ष को हटाने के पीछे इसी आरोप का भाना बनाया गया प्रतिक्ष रूप से सामने ना आकर पुर्वा अध्यक्ष परदे के पीछे से भूमी का निभाने का काम कर रहे है और उन्हें सफलता भी मिल रही है इसका मुख्य कारण है कि अन्य पुर्वा अध्यक्ष खुलकर किसी मुद्दे पर सामने आने को तयार नहीं है लोग चुप्पी का लाब उठा रहे है बैठक के समय संजी अगरवाल का नाम काटने का जब प्रस्ताव आया तो इसका खुलकर कुछ ने विरोध भी किया लेकिन विरोध की आवाज को दबा दिया गया अगरवाल पिछली काफी वर्षों से चेंबर से जुड़े थे इसलिए इस प्रकार से हटाने की प्रक्रिया का लोगों ने खुलकर विरोध किया कई लोगों ने कहां कि ये उचित नहीं है निश्चित रूप से आने वले दीनों में चेम्बर में मन मुटाओ बड़े पैमाने पर बढ़ेगा नागपुर पुलिस विभाग के परिमंडल 4 का पदबार संबालते ही डीसीपी नुरूल हसन ने अपने परिमंडल में सभी अवैध धंदे बंद करवाने के आदेश थानेदारों को दिये है इसके साथ ही उनका विशेश दस्ता भी कारवाई में जुड़ गया है पुलिस दस्ते ने दो सट्टा पट्टी और दो शराव अड़ो पर कारवाई की पुलिस टीम को जानकारी मिली थी कि नंदनवन थानांतरगत हसन बाग परिसर में फैजान नामक चर्चित अपराधी का सट्टा पट्टी का अड़ा चल रहा है फैजान एक मामले में जेल में है लेकिन उसके चमचे काम समाल रहे है खबर के आधार पर पुलिस ने चापा मारा हसन बाग निवासी शेक सल्मान और शेक अश्वाक को रंगी हाथ दिरफतार किया गया उनसे सट्टा पट्टी सहीद 37,690 रुपे का माल जब्त किया गया इमामबारा थाना अंतरगत बीडी पेट परिसर में पुलिस ने सचिन शंकराओ समुद्रे के शराब के अड़े पर चापा मारा यहां से 30 लीटर महुआ शराब सहीद 16,400 रुपे का माल जब्त किया गया सुमवार को पुलिस ने रामेशोरी में आकाश राजु वर्मा के अड़े पर चापा मारा तलाशी में उसके पास 128 बोतल शराब बरामत हुई इसी दोरान पुलिस को सक्करदरा थाना अंतर गट बीडी पेट परिसर में सट्टा पट्टी की खायवाली शुरू होने की जानकरे मिली पुलिस ने सोनजरी नगर में छापा मार कर सट्टे की लगवाडी करते विशाल राकेश नाकड़े और गवरव भावरव धान्डे को गिरफतार किया उनसे नकड़ 9,230 रुपे सहित 22,230 रुपे का माल जब्त किया बक्तो चला है एक ब्रेक का मिलते एक चोड़े से ब्रेक के बाद लाव यू दिपिका पाई सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट टेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूल होने चीए जो देता है Flyveal Aviation Academy Flyveal Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिट है जहां पर Airlines and Airport Hospitality और Tourism Management साथ ही यहां Campus Interview, Guidance by Industry Expert Practical Training at Airport, Expert Faculty, Personal Grooming जैसे कई सारे Benefits आप पास सकने है Flyveal Aviation Academy One Degree, Three Job Opportunities Flyveal Aviation Academy Gives you a Degree or Diploma with a Job Flyveal Aviation Academy 365 Garni Nagar LAD College Square Beside Karnatika Bank Nagpur ब्रेक के बाद आपका स्वागत है पांच बॉली पुलिस ने गश्ट के दोरान अलग-अलग वारदातों में तीन चोरोगों की रफतार किया पकड़े जाने के बाद जब पुलिस ने अपने हिसाब से पूछताच की तो आरोपियों ने चोरी की घटा कबूल कर ली पुलिस ने आरोपियों के पास से 2,15,000 का माल जब्त किया पुलिस से मिली जानकरी के अनुसा तीन दिन पहले मसका साथ परिसर में नूर मुहम्मत का ई रिक्षा घर के सामने दिन धाड़े चोरी हो गया था रविवार को गस्त के दोरान पुलिस ने दो यूवकों को ई रिक्षा को धक्का मारते देखा संदेह के आधार पर उनसे पूछताच की गई रिक्षा की मालकी के बारे में दोनों संतोष जनक जवाब नहीं दे पाए उन्हें थाने ले जाकर रिकॉर्ड जांच करने पर तीन दिन पहले ई रिक्षा चोरी का मामला दर्ज होनी की जान काने मिली पकड़े गए आरोपियों में नंदागेरी रोट तांड़ा पिट निवासी तुशार उर्फ लादेन महिंद्र भामोडे नाइट तलाब बैरागीपुरा निवासी राकेश हिरालाल सुगदान ने रिक्षा चोरी करने की बात कबूली रविवार को ही पुलिस ने तीन खंबा टिम की निवासी सुरेंद्र उर्फ कलू लिलाधर होले को गिरफतार किया पुश्टाश में उसने वाहन और मोबाइल चोरी की वारदतों को अंजम देने की बात कबूल कर दी इसके अलावा M.I.D.C. और मानका पुर्थानक शेत्रा में भी उसने चोरी की वारदत को अंजम दिया पुलिस ने आरोपी से मोबाइल घड़ी और दुपईया वाहन साइथ दो लाख पंद्रह हजार रुपे का माल जब्त किया है वैसे तो हरी सबजिया लोग सेहत बनाने के लिए खाते हैं लेकिन इस साल ये सबजिया लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ा रही है इसका कारण इनके बढ़ते दामों का ग्राफ है जो नीचे नहीं आ रहा है उपर ही उपर भाग रहा है सबजियों में टमाटर ने तो उतपात मचा रखा है शहर में इसकी कीमत 70 रुपे से 80 रुपे किलो हो गई है वही दुसरी हरी सबजिया 60 से 70 रुपे किलो के बीच में बीक रही है सबजियों के बढ़ते दामों पर जब कुछ ग्रोहनियों से बात की गई तो उनका कहना था कि सरकार नहीं चाहती की लोग चैन से जिये इसलिए वो महंगाई पर महंगाई बढ़ा कर जटके पर जटका दे रही है थोग बाजार में अच्छी कॉलिटी का टमाटर 4000 से 5000 रुपे प्रतिक विंटल विक रहा है मंडी का भाव तो सिर्फ 1200 से 2200 प्रतिक विंटल है लेकिन खुद्रा बाजार में इसकी कीमत 40 रुपे प्रतिक विंटल पर पहुच गई है बैगन की कीमत को देखी तो इसकी कीमत भी थोग बाजार में 1000 से 2000 रुपे प्रतिक विंटल है गोबिकी कीमत 3500 से 4000 रुपे प्रतिक विंटल है जो खुद्रा में 80 रुपे प्रतिक विंटल हो गई है वैसे तो दीपावली के बाद सर्दी का मौसम शुरू हो जाता है इस दोरान हरी सबजिया भी सस्ती हो जाती है लेकिन इस बार टमाटर सहित कोई भी हरी सबजी सस्ती होने का नाम नहीं ले रही है इसका कारण किसी को समझ नहीं आ रहा है अगर थोक और खुद्रा की बाद करें तो रेट दो गुने हो चुके हैं सबी मुनाफ़ा वसुल करने के लिए लगे है जिसका खामियाजा आम आदमी को भूगना पड़ रहा है किसी का भी रेट पर नियंतरन नहीं है भारत निर्वाचन आयोग ने मतदाता सुची के संख्शिप्त संशोधन की घोशना की है विभागी आयोगतव मतदाता सुची निरिक्षक प्राजक्त लमंगारे वर्मा ने राजनितिक दलों के साथ आयोजित बैठक में कहा कि वे इस पुनरिक्षन कारेक्रम के तहत नए मतदाताओ के पंजीकरन सहित मतदाता सुची में हुई त्रूटी योगों को दूर करने में सहियो करे विभागी आयक तो मतदाता सुची निरिक्षक प्राजक्त लमंगारे वर्मा ने कहा कि 31 नमंबर तक पुनरिक्षन कारेक्रम में मतदाता सुची में नाम जोडने मृतक और डूप्लिकेट मतदाताओं के नाम हटाने उन्हें स्थानांतरित करने नामों को सही करने का आउसर प्रदान किया गया है इसे लेकर प्रशासन जागरुकता फैला रहा है राजमितिक दल भी मतदान केंद्र के स्तर पर प्रतीनीधियों की नियुक्ति कर सहीयोग करे साथ ही अपने स्तर पर पुनरिक्षिन कारेक्रम की जानकरी नागरी को को दे यदि समन्द में कोई समस्य आती है तो हल्पलाइन नंबर पर आफलाइन या ओनलाइन आविदन किया जा सकता है महाविद्यालेव एवं विशविद्यालेव में युवाओं के मतदाता पंजी करन हेतू कैंपस एमबसेडर के माध्यम से प्रयास किये जाने चाहिए मीडिया और सोशल मीडिया के माध्यम से युवाओं को सूचना प्रसारित की जानी चाहिए संशिप्त समिक्षा कार्यकरम के तहट विशेशभियान के दौरान वरिष्ट अधिकारी मतदाता केंदरों पर जाकर कार्यवाही की समिक्षा करे मौसम में बदलाओ का सीधा असर स्वास्त पर हो रहा है रात में ठंड और दिन के वक्त हल्की उमस की वज़े से बीमारिया फैल रही है इन दिनों सरदी, खांसी और जुकाम के मरीजों की संख्या बड़ी है खास तोर पर बच्चों में ज़्यादा शिकायत देखने को मिल रही है डॉक्टोरों का कहना है कि अगले कुछ दिनों तक इसी तरह संक्रमन बना रहेगा दिवाली के बाद ठंड शुरू होने के साथ ही सरदी, खासी और जुकाम के मरीज बढ़ते है ठंड के साथ ही परियावरन में फैले प्रदोशन की वज़े से भी खासी और अस्थमा की शिकायत बढ़ती है इन दिनों ठंड में उतार चड़ाओ देखने को मिल रहा है पिछले दो-तिन दिनों से दिन के वक्त खलकी उमस होने लगी है वही शाम की बाद ठंडी हवाय बहने लगी है मौसम के इसी उतार चड़ाओ की वज़े से बिमारिया फैल रही है डॉक्टरों की माने तो इन दिनों सरदी खासी आम बात है लेकिन कोरोना की वज़े से तत्काल इलाज करना आवश्यक है किसी भी विमारी को हलके में नहीं लिया जा सकता मौसम में बदलाओ की वज़े से बच्चों में सरदी खुकाम की शिकायत देखने को मिल रही है ये एक तरह से वाइरल इन्फेक्शन है परिवार में किसी एक को होने के बात बाकि सदर से भी प्रभावित होते है समय पर उपचार आवश्यक है बच्चों के साथ ही बड़ों को भी सरदी खुकाम हो रहा है ठंड से बचने के लिए गरम कपडों का इस्तमाल करना चाहिए साथ ही समय पर जांच कर आउशोध हचार कराए मनमर्जि से दवाई का सेवन करने से बच्चे अभी कोरोना पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है मास का इस्तमाल इंफेक्शन से बचाएगा कोरोना के वक्त शास्के स्वास्ता सेवाओ के मात वो बुनभूमिका रही इसके बावजुद राज्य सरकार और इंसिटी के मेडिकल कॉलेजों को साधन सुविधाय उपलप्त कराने के मामले में गंभिर नहीं है मेडिकल में न केवल राज्य के बलकि दो-तिन पड़ोसी राज्यों से भी मरीज आते हैं मेडिकल में पिछले दो वर्ष से MRI मशिन बंध है इसमें मरीजों को नीजी अस्पतालों में जाकर टेस्ट कराना पड़ रहा है निर्धन वजरूरत मंदों के लिए नीजी अस्पताल का खर्च वहन करना मुश्किल है इस समद में भाचपा कामगार आगाड़ी के अधिक्ष भासकर पराते के नेतरुत्व में शिष्टम अंडलने वैद्य के अधिक्षक को ग्यापन सोपा साथी जल्द से जल्द मशिन चुरू कराने की दिशा में कारे करने की मांग की है चर्चा के दोरान भासकर पराते ने बताया कि दो वर्ष से मशिन बंध होने के बाद भी कोई गंबिरता नहीं दिखा रहा है निर्धनवा जरूरत मन आस लगाए मेडिकल में आते हैं लेकिन उन्हें टेस्ट के लिए बाहर का रास्ता दिखा जाता है नीजी अस्पतालों में अमराई जांच के लिए 7000 से 10,000 रुपे लगते हैं मशिन दिसंबर 2019 में ही कला भाईय हो गई ही तब से लेकर अब तक केवल कागजी कारिय वाही में ही वक्त गमाया गया आगड़ी सरकार सरकारी अस्पतालों को लेकर गम भिन नहीं है दो वर्ष तक मेडिकल को बीना MRI मशिन के रखा जा रहा है मरीजों के साथ ही उपचार करने वाले डॉक्टरों को भी प्रहशानी हो रही है समय पर टेस्ट रिपोर्ट उपरणब नहीं होने से इलाज में देरी होती है इसे मरीजों की जान को खत्रा बढ़ सकता है प्रितम बोकडे, रुपेश निमजे और कामगार आघाडी के अन्य पदाधिकारी उपस्ति थे तो सुभा के प्राइम टेम न्यूज में अभी इतना ही आप से फिर बुलाकात होगी तब तक देखते रहिए विकेबी न्यूज नमस्कार